इस साल सर्वपित्र अमावस्या की 13 अक्टूबर 2023 की रात 9 बज कर 50 मिनट पर आरंभ होगी और अगले दिन 14 अक्टूबर 2023 की रात 11 बज कर 24 मिनट पर समाप्थ होगी सर्वपित्र अमावस्या पर पितरों के श्राद्ध करने के लिए कुछ विशेश नियम बताये गए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको धर्म, अध्यात्म और देविय उपायों की जानकारी समय पर मिलती रहें। अमावस्या के दिन प्रात काल, स्नान कर सफेद वस्त्र पहने। स्नान के बाद सूर्य को अर्ग्य दें और नदी या जील के किनारे पिंडदान करें। पित्रों को दूध, कुशा, तिल, पुष्प और सुगंधित जल अर्पित करें। अमावस्या के दिन भोजन में खीर पूड़ी और सबजी ही बनाएं। अपने पित्रों को याद कर उनसे भोजन ग्रहन करने की प्रार्थना करें। सर्व पित्र अमावस्या पर दोपहर को ही भोजन कराएं और श्राद करें। ततपश्चात ब्राहमन को भोजन कराएं और दान दक्षिना आदी देकर उनका आशीरवाद लें। सर्व पित्र अमावस्या के दिन पंचबली और हवन अवश्य कराएं। ब्राह्मन को भोजन कराने के बाद में घर के सभी सदस्यों को एक साथ भोजन करना चाहिए. भोजन करने के बाद पितरों की आत्मा की शांती के लिए प्रार्थना करें. सर्वपित्र अमावस्या पर गाय, कुत्ते और कोय को भोजन जरूर खिलाएं. इस दिन हरे चारे का द और घर के द्वार पर खाने पीने की वस्तुएं जरूर रखें. सर्वपित्र अमावस्या पर पीपल के पेड़ का पूजन अवश्य करें.